नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे हरियाणा की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पहली खबर आपको बताता हूं हरियाणा के अंदर, ये है सिरसा के पंजुआना गांव के पास। यहाँ पर देखिए, जो हाईवे के ऊपर, नेशनल हाईवे के पास जो पेट्रोल पंप है उसको लूट लिया गया। आपको बता देता हूं, वहां पर दो व्यक्ति बाइक के ऊपर आए और उन्होंने वहां पर एक बैग था जिसके अंदर पैंतीस हजार रुपए थे जो कि पेट्रोल पंप पर था, उसको वहां से लेके फरार हो गए। और उनके पास पिस्टल भी थी, मतलब पिस्टल के दम पे वो जो हजारों बैग, जो हजार रुपए थे, काफी मतलब पैंतीस हजार के आसपास बताए जा रहे हैं, उनको लूट कर वहां से लेकर फरार हो गए। इसके बाद पुलिस आई, पुलिस ने सीसीटीवी कैमरा देखा और उसके बाद पुलिस ने आरोपितों की तलाश शुरू कर दी है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर कि देखिए, आपको बताता हूँ, जींद के ज-, जुलाना जो जगह है वहां पर एक दुकानदार को लूटने का मामला सामने निकल कर आया। यहाँ पर दुकानदार को लूटने की कोशिश की, लेकिन दुकानदार ने अपना बैग नहीं दिया, तो इसके चलते आरोपितों ने दुकानदार को चक्कू घोंप दिया उसके अंदर पेट के। आपको बताता हूँ, इसके बाद दुकानदार ने पुलिस को शिकायत दे दी है और अस्पताल में अभी भर्ती है। पुलिस को दी शिकायत में उसने बताया कि उसकी जो किराना की दुकान है और इसके चलते वो दुकान को बंद करके वापस आ रहा था और उसी वक्त दो आदमी आए और उसके साथ जबरदस्ती मतलब उसकी जो सामान खोसने की कोशिश की, लेकिन उसने नहीं दिया। तब उसने क्या किया कि चक्कू निकाला आरोपित ने और उसके जो पेट में घोंप दिया। इसके बाद अगली बड़ी खबर आपको बता देता हूं कि देखिए, अगली बड़ी खबर कि हिसार जिले के अंदर एक आशा वर्कर है जिसको छेड़ने का मामला सामने निकल कर आया। आशा वर्कर ने शिकायत में ये बताया कि एक व्यक्ति है उसी के गांव का जो उसको रोज छेड़ता है, उसका रास्ता रोकता है। और देखिए, उसने ये भी किया कि उसके ही नाम की, जो लड़की के नाम की झूठी प्रोफाइल बना ली फेसबुक वगैरह इंस्टाग्राम पे, सोशल मीडिया पर, उसके परिवार की फोटो वगैरह डाल दी और उसको मतलब एक तरीके से परेशान करने का मामला सामने निकल कर आया। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया और जांच भी शुरू कर दी है। इसके बाद आज की आखिरी खबर, ममेरी बहन के साथ किया गलत काम। पलवल के अंदर ये मामला सामने निकल कर आ रहा है। इसमें ममेरी बहन को शादी का झांसा दिया और उसके बाद उसके साथ दुष्कर्म किया और उसकी वीडियो बना ली। पूरी घटना ये कि पलवल में एक लड़की है जिसने शिकायत दी कि उसका बुआ का लड़का 2018 के में उनके घर आया था और 2-3 महीने के लिए आया था, तो घर पे कोई नहीं था जिस टाइम, तो उसने मेरे साथ दुष्कर्म किया और उसके बाद दिल्ली ले गया। वहाँ पर भी उसने कई बार उसके साथ दुष्कर्म किया और उसकी वीडियो वगैरह बना ली और फोटो, और कहा कि शादी का मतलब झांसा देते हुआ देता रहा, लेकिन लास्ट में दुष्कर्म करके उसको ब्लैकमेल करने लगा। आपको बताता हूँ कि इसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। रिश्ते काफ़ी ख़राब होते नजर आए इस, हम कह सकते हैं इस न्यूज़ के जरिए। हरियाणा की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको हरियाणा की बड़ी खबरें इस चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं शाम को 7 बजे।